चतरपुर जिले की बक्सवाह मुख्याला इसे मातर 20 किलो मेटर की दूरी पर इस्थित है प्रसिद तीर्थिस्थल भीमकुंड मध्यप्रदेश के बुंदेल खंड में इस्थित यह इस्थान प्राचीन काल से ही रिसियों मुनियों तपस्यों एबं साधकों के इस्थली रही है बरतमान समय में यह स्थान धार्मिक परेटा नेवब बैग्यानिक सोथ का कैंदर भी बना हुआ है यहां इस्थित जलकुंड भू बैग्यानिकों के लिए कोतू हलका विसाय है दरसल यह कुंड अपने भीतर अतल गहराईयों को समेटे हुए है आश्चरे के बात तो यह है कि बैग्यानिक इस जलकुंड में कई बार गोता कोरी करवा चुके है किन्तू जलकुंड की था अभी तक कोई नहीं पासका ऐसी माननेता है कि 28 सतापदी में अंतिम दसक में बिज्जाबर रियासत के महराज ने यहां पर मकल संक्रांती के दिन मेले का आईजन करवाय था उस मेले की पनमपरा आज भी कायम है मेले में हर साल 1000 लोग सामिल होते है भीमकुंड एक गुफा में इस्तित है जब आप सीडियों से अंदर कुंड की तरफ जाते हैं तो यहां पर कुंड की चारों तरफ पत्थरी पत्तर दिखाई देते हैं यहां लाइट भी कम होती है लेकिन यहां का नजारा हर किसी का मन मुह लेता है भीमकुंड के ठीक ओपर बड़ा सा कटा हुए जिससे सूरी की किर्णे कुंड के पानी पर पड़ती हैं सूरी की किर्णों से इस जल में अनेक इंदधनों सुभराती हैं उरे प्रदेस में कोरु तो बही जानकारों ने भी बताया भीमकुंड का रहस सुनिए उन्हीं की जबाने अब बावजी एक भीमकुंड ये सथान है यहां की क्या परंपरा है और क्या यहां की विसेष्था है ये अधियादवास का है, अधियादवास में जब बंड्रो लो गो परवास में थे तो इस रोप्ठी को प्यास लगी थी पाँचालिकों तो उन्होंने भीम से कहा किमको कियाश लगी उपर भीम में नकल आसी का नकल जानते थी पाना के संबंध में तो तो नकुल खुन दूर तक जंगल में चले, कहा भीम, पानी तो है लेकिन हो इतने गहराई में, उपर भीम ने अपना फ्रोद में गरहक अपरहाद किया, तो ये पाताल फूजया, पानी निकल आया, अब भीम पहें लगे, पानी तो निकल आया, लेकिन अप पूएंगे कैसे, रास्ता ने थी तो अर्दुन ने अपना तीर मात के रास्ता बनाया तो खुश जाकर के पानी पिया तो उस दिन रुके रहे चले गए पानी पीना था पर बाद में राजा महराजों ने निर्मार, शिदिया मगरा, संकर्दी की इस्ताफना दीरे दीरे पिचार हो गया मेला ब जापान में भूकम पाया तो भी इसमें तीन दीन भूट की लेने आते लिए और असी मीटर तक गोता खूर हो आए हैं बंबल से आए थे, असी मीटर के बाद बता रहे थे हमारी खंतानी अंधर जाने की तो बापिस लॉट आए थे, बुला थे हमारा बहने का डर है तो बा बाद कई रास्ताएं कई गुठाएं और पानी बहरा बहने के बाद उनको डेटेर जो तो कॉंटेल की मच्छी बुली थी तो उन्होंने अपना डिसकब्री में दिखाया है पेपर में तुझा है और यह पूरा जो को इस धिकरा है वहां पूरा नेचुरल है ना च्छी ने काटा है न तोड़ा है यहां सरद्दालु Dw mains का अना जाना लगाता रहता है यहां सरद्दालु का कहना यह है कि पिछले शमय से अभी जलसतार में बहुत कुछ कम हो जाता है बैसे कमनी होता है चाहले करते रहो जा Laura जटना वही है उतनी रहेगा छन्दभार